आजकल धर्मों की सच्ची बात लोग बताते नहीं, और बताते हैं तो खुद अमल कमाते नहीं, और जो खुद अमल नहीं करता उसकी बात का असर कभी किसी पे नहीं होता। पहले खुद अमल करना सीखो, फिर दूसरे को समझाते हुए अच्छे लगते हो। अगर दिए तले अंधेरा है तो दूसरों को रोशनी मिले ना मिले क्या फायदा। इंसान को अपने आप को सुधारना चाहिए। फिर बहुत ही अच्छा है अगर वो दूसरों के ऐब गुनाह छुड़वाने के लिए उसे सत्संग ले आए, अल्लाह वाहिगुरु राम के नाम से जोड़ दे। वेद ग्रंथों में लिखा है, इस कलयुग में बुरे कर्म करने वाले को अगर आप अल्लाह वाहिगुरु राम से जोड़ोगे, उसकी बुराइयां छुड़वा दोगे, तो जिस तरह कोई कटते हुए जीव को, गऊ को बुच्चड़ खाने से बचा लेता है, उससे हजारों गुना पुण्य आपको मिलेगा। इसलिए जितना हो सके ज्यादा से ज्यादा ये कर्म कमाया करो। यानी आपके इर्द गिर्द जो नशे में धुत रहते हैं, जो बुराइयों से जुड़े हुए हैं, जिनका पेशा गलत कर्म है, उन्हें राम नाम से जरूर जोड़ा करो। भगवान की तरफ से वो खुशियां तो मिलेंगी, क्योंकि उसके बिछुड़े हुए बच्चे को आपने उससे मिलाया, पर उस आदमी का परिवार, जो आदमी सुधर गया, सारी उम्र आपको दुआएं देता रहेगा कि भाई आपने उस, उनकी जिंदगी बदल दी, नरक से स्वर्ग बना दिया घर को। नरक कोई अलग नहीं होता। यहां नशा करते हैं, या मांस खा खा के हड्डियां इधर उधर फेंकते हैं, या उल्टियों के तालाब बन जाते हैं, वही नरक होती है।
और कहाँ वहीं पे खुशबू होती है, अल्लाह वाहिगुरु राम के नाम की चर्चा होती है, बड़े छोटों का प्यार और छोटे बड़ों का सत्कार करते हैं, यही स्वर्ग होता है। अगर यहां नरक भोग रहे हो तो अगले स्वर्ग की उम्मीद ना करो। अगर यहां स्वर्ग बन गया तो अनामी की उम्मीद करो ताकि आवागमन खत्म हो जाए। सत्संग में आने से गम, चिंता, परेशानियां मिट जाया करती हैं। सत्संग में आने से इंसान को सोझी आती है, समझ आती है। और सत्संग में आके सुमरण करके अमल करने से हर धर्म के पवित्र ग्रंथ की समझ आनी शुरू हो जाती है। इसलिए सत्संग सुनो और उस पे अमल किया करो। जब तक आप सुनते नहीं, अमल करते नहीं, तब तक आप कोरे यानी खाली रहते हो। बिन अमलों के आलमा इल्म निकम्मा सारा, बिन अमलों के आलमा इल्म निकम्मे सारे, कोई अमल कमा ले तू, अगर जश लेना मालिक द्वारे, अगर जश लेना सतगुरु द्वारे। तो संग अच्छा करोगे तो समझ आएगी। सत्संग करने से जन्मों जन्मों के पाप कटते हैं और इस जन्म के किए हुए बुरे कर्म खत्म होते चले जाते हैं। इसलिए राम नाम के पुजारी बनो, अल्लाह वाहिगुरु का नाम जपो, परम पिता परमात्मा से अव्वल प्रेम रखो, क्योंकि वो एक ऐसा यार है, उससे यारी लगा ली, आप छोड़ोगे तो भी वो आपको नहीं छोड़ेगा। और वो ऐसा पक्का दोस्त है, बेस्ट फ्रेंड है, यही नहीं अगले जहान में भी आप पे विपता नहीं आने देगा।
इसलिए गुरु संत पीर फकीर कहते हैं, कच्चों यानी जो कच्चे दोस्त हैं, जो बात बात पे रूठ जाते हैं, उनसे तोड़ और पकड़े से जोड़, यानी सतगुर अल्लाह राम से जोड़ो। उससे अगर लिब लग जाती है, उसकी भक्ति इबादत में अगर लग जाते हो, तो आप सोच भी नहीं सकते जो खुशियां आपको मिलेंगी। कल्पना से परे खुशियां मिलती हैं, परमानंद मिलता है। तो भाई हमेशा याद रखो कि सत्संग सुनना है और अमल करना है। सत्संग पे एक सच्ची बात ख्याल में आई, आपको सुनाते हैं। बहुत पहले की बात है, एक शातिर चोर था। इतना शातिर कि वो आसपास के राज्य में चोरी करता पर पकड़ा नहीं जाता था। लोगों ने बहुत जोर लगाया, राजा महाराजाओं ने बहुत जोर लगाया, लेकिन किसी की समझ नहीं आया चोर कौन है। आखिर समय आता है, उस चोर का भी अंतिम समय आया। वो जाने लगा और जाते जाते अपने बेटे को शिक्षा दी। कहने लगा, बेटा चोरी के ये ये मंत्र हैं और जब चोरी करो तो कभी भी माल अपने पास ना रखो, सबसे पहले सामान को खुर्द बुर्द कर दो। फिर चोरी कर ली तो कभी मानो ना, चाहे कुछ भी क्यों ना हो जाए। जब तक मानोगे नहीं आप चोर साबित नहीं होगे। बेटा कहने लगा, ठीक है पापा, ठीक है पिताश्री, मैं ऐसा ही करूंगा। फिर चोर कहने लगा, अरे एक बात तो रही गई। कहने लगा कौन सी? कि जब संत संत पीर फकीर की कहीं सत्संग हो तो उसमें मत जाना, अगर चले भी गए तो संतों की बात कभी ना सुनना। चोर का बेटा कहने लगा, ठीक है पिता, और वो चोर मर गया। अब चोर के बेटे ने चोरियां शुरू कर दी, पकड़ा नहीं गया। लेकिन एक दिन बादशाह का खजाना हीरे जवाहरात चुरा के भाग रहा था, तो सैनिकों की निगाह में आ गया। सैनिक पीछे पड़ गए, वो भाग रहा है। भागते भागते उसने देखा नगर में बड़ी धर्मशाला है और उसमें लोग बहुत जा रहे हैं, तो वो भी उनके साथ हो लिया। और पिता का बताया मंत्र, हीरे जवाहरात एक बहन को देख के ये भोली भाली लगती है, उसके बैग में डाल दिए और खुद सबके साथ अंदर जाके बैठ गया। जब अंदर जाके बैठा तो उसने देखा कि सामने तो एक संत बैठे हैं, एक फकीर बैठे हैं। तो उसने अपने दोनों अंगुलियां कान के ऊपर रख ली, कहीं कान में कोई संतों की आवाज ना पड़ जाए। दबा के उंगलियां बैठ गया। पर अचानक आदमी की फितरत है, अगर आपको बोले ना कि उधर बहुत खूबसूरत कुछ है, कई तो अभी देखने लग गए, जिन्होंने नहीं देखा वो बाद में देखेंगे, अच्छा क्या था उधर। यानी जिधर से रोका जाए नेचुरली उधर ध्यान ज्यादा जाता है। तो चोर ने सोचा, यार ये संत ऐसा क्या करते हैं, लोग तो तालियां मार रहे हैं, बड़े खुश हो रहे हैं, मैं सुनूं तो सही। उसने कान से उंगलियां हटाई और संतों का वचन आया, देवी देवताओं के परछाई नहीं होती। इतना सुना कि तो अच्छा ये तो बोल रहे हैं, झट से कान बंद कर लिए। सत्संग समाप्त हुआ, चोर बाहर निकला, उसकी पहचान थी सैनिकों को।
और सैनिक जैसे वो बाहर निकला उसको पकड़ के ले गए, राजा के दरबार में पेश किया गया। राजा ने पूछा, क्या इसके पास चोरी का सामान मिला? तब सबसे बड़ा सबूत यही होता था कि चोरी का सामान मिल गया तो चोर है। कहते जी वो तो नहीं मिला। कहते फिर किस आधार पे कहते हो? कहते जी हमने इसको खुद देखा है भागते सामान उठा के। उसको जेल में कर दिया। बहुत प्रयत्न किया कि मान जाए, नहीं माना। एक औरत जासूस थी, कहने लगी बादशाह सलामत, अगर कहो तो मैं मनवा लेती हूं। कहने लगे ठीक है। चोर अंदर कोठड़ियों में बंद है और अचानक क्या देखता है, गेट खुला है, धड़ाम से पहरेदार गिरे, दूसरा खुला, तीसरा खुला, सब गिर रहे हैं। और अचानक देवी मां आ रही है, चार हाथ, वो जो देवी की आकृति दिलों में होती है, बिल्कुल वही देवी आ रही है। चोर हक्का बक्का रह गया कि ये तो मेरी श्रद्धेय है, इसको तो मैं अपनी इष्ट मानता हूं। देवी आई, चोर रोने लगा, ओ मां तू आई है, मेरी पूजा मैं करता रहा, तुझे याद करता रहा, देखो मैं यहां फंस गया, मेरा बुरा हाल है, मैं धन्य हो गया आपके दर्शन करके। तो देवी ने आशीर्वाद दिया, देवी माता ने, और बोलने लगी, बेटा मैं तेरे दुख हरने के लिए आई हूं, फिक्र मत कर, आज मैं तुझे बाहर ले जाऊंगी। अचानक चोर ने देखा देवी मां की परछाई नीचे से होती हुई दीवार के ऊपर तक जा रही है। चोर शातिर तो था, झट समझ गया। देवी कहती बस तू सच सच मुझे बता दे, चोरी की है कि नहीं की, मैं तेरे गुनाह माफ कर दूंगी। अब चोर तो समझ चुका था, वो आगे से चार गुना ज्यादा रोने लगा, पूरी एक्टिंग कर लगा, मां मर गया मैं तो, तेरा रखने का हूं, मैंने चोरी तो क्या, मैं तो चोरी की तरफ मुंह भी नहीं करता। कहती बेटा देख ले वरना नरकों में जाएगा। कहता मां मुझे यही नरक दे दे अगर मैं झूठ बोलूं तो, क्योंकि चोर को पता था कौन सी माता है।
तो वो औरत जासूस जो बन के आई थी, माता कहती ठीक है बच्चा चल मेरे साथ। उसके साथ हो लिया। सैनिकों को कहती राजा के पास ले जाओ। वो कहते जी देवी माँ। वो राजा के पास ले गए। वो औरत जो देवी बनी थी भेष बदल के राजा के पास पहले पहुंच गई। कहने लगी राजन उसने चोरी नहीं की। राजा कहता तू इतना पक्के से कैसे कह सकती है? कहने लगी ये लोग देवी मां को मानते हैं और मैं ऐसे ऐसे रूप बदल के गई थी तो ये माना ही नहीं। मैंने इससे पूछा सब कुछ बड़ी श्रद्धा से इसकी आंखों में जार जार रो रहा था, पर ये कह रहा था मैंने चोरी नहीं की। तो राजा कहता ये तो सही है, छोड़ो इसको, बेगुनाह है। उसको छोड़ दिया गया। अब उसने आप देखा ना ताप, भागा उस धर्मशाला के पास कि वो संत कहाँ है। वो नहीं मिले, वो तो चले गए। पता किया किस, वो कहते दूसरे नगर में है। वो दौड़ा दौड़ा गया, उस नगर में पहुंचा, संत बैठे हुए थे, धड़ाम से जाके चरणों में गिरा। हे गुरुदेव मेरे पे कृपा कीजिए, मेरी रक्षा की है आपने, मेरे जिंदगी बख्शी है आपने। तो संत मुस्कुराए, कहने लगे बेटा हमने तो कुछ नहीं किया, जो करता भगवान। कहता आप फला नगर में सत्संग कर रहे थे और मैंने सत्संग सुनना नहीं था, मेरे बाप ने रोका था, पर जिज्ञासा हुई कि क्यों रोका था, ऐसा ये संत क्या बोलते हैं। तो मेरे कानों में पड़ा कि देवी देवताओं की परछाई नहीं होती। तो उसने पूरी बात बताई कि आपकी सत्संग के एक लाइन ने आज मेरी जिंदगी बख्श दी। अगर मैं पकड़ा जाता तो सूली पे चढ़ा दिया जाता, तो अगर पूरा सत्संग सुनूं और आपका राम का नाम लूं तो पता नहीं मुझे क्या मिल जाएगा।